Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 16, तो ध्यान दीजिएगा। A publisher gives 32% discount on the printed price of a book to booksellers. What does a bookseller pay for a book whose printed price is rupees 275? कह रहा है कि एक पब्लिशर है और वह जो है 32% डिस्काउंट दे रहा है, ठीक है, ऑन द प्रिंटेड प्राइस। देखिए जो प्रिंटेड प्राइस होती है ना वही होती है मार्क्ड प्राइस, ठीक है, this is the marked price या फिर लिस्ट प्राइस बोल सकते हैं। तो list price, printed price, marked price, ये तीनों जो प्राइसेस हैं वो तीनों सेम हैं, मतलब सेम तरीके से यूज होते हैं। तो प्रिंटेड प्राइस पर, एक बुक के प्रिंटेड प्राइस पर 32% का डिस्काउंट दे करके एक पब्लिशर जो है देता है बुक को। किसको देता है? बुक सेलर्स को, जो बुक को सेल करते हैं उनको देता है पब्लिशर। अब कह रहा है कि what does a book seller pay for a book, book के लिए कितना पे करेगा, हुज प्रिंटेड प्राइस is rupees इतना। तो प्रिंटेड प्राइस दे दिया है, मतलब मार्क्ड प्राइस दे दिया है। तो यहाँ पर हम लोग यूज करते हैं मार्क्ड प्राइस और यहाँ पर रहेगा एसपी, कितने में सेल हुआ। तो मार्क्ड प्राइस कितना दिया हुआ है, दिया हुआ है टू हंड्रेड सेवेंटी फाइव रुपीज़, और इस पे जो डिस्काउंट दे रहा है पब्लिशर वो यहाँ पर दे रहा है 32%, ठीक है। ये मैंने कैसे बनाया, देखिए एमपी यहाँ पर बोला है कि प्रिंटेड प्राइस पर, यही आपका एमपी जो है यहाँ पर प्रिंटेड प्राइस है, प्रिंटेड प्राइस, ठीक है। प्रिंटेड प्राइस पर मतलब एमपी पर 32% डिस्काउंट देकर के एसपी बेच देता है। तो यहाँ पर एमपी दिया हुआ है two hundred seventy five rupees. What does a book seller pay, तो अब बुक सेलर कितना पे करेगा, तो उतना ही पे करेगा जितने में एक पब्लिशर जो है बेचेगा, है कि नहीं। मतलब पब्लिशर के लिए जो सेलिंग प्राइस है ये वाला, यही आपके लिए, यही जो है बुक सेलर के लिए क्या है, बुक सेलर के लिए पे करेगा उतना ही, मतलब उसके लिए सीपी है बुक सेलर के लिए। तो जैसे मैं यहाँ पर डायग्राम बना देता हूँ, जैसे पब्लिशर है यहाँ पर, पहली बार जो है पब्लिशर यहाँ पर है, पब्लिशर के पास जो है सीपी कुछ होगा, सीपी का जो बनाया जितने में बनाया वही है सीपी, और इसका कुछ एसपी होगा, मतलब कि इसका हम लिख सकते हैं मार्क्ड प्राइस। और यही जब बेचेगा किसी को डिस्काउंट दे करके, यहाँ पर दे रहा है डिस्काउंट, मतलब कि कुछ मार्क्ड प्राइस है पब्लिशर के पास, और वो डिस्काउंट दे दिया कितना, 32%, और ये बुक सेलर को बेच रहा है, यहाँ पर है बुक सेलर, ठीक है। तो बुक सेलर को जब देगा तो बुक सेलर जितने में खरीदेगा वो उतने में खरीदेगा जितना इसका एसपी होगा पब्लिशर का। तो ये डिस्काउंट देगा तो ये मिलेगा एसपी, और ये एसपी ही इसके लिए क्या है, सीपी है, कॉस्ट प्राइस। तो यही बात समझना है आपको, तो इस पर ज़्यादा फोकस नहीं करना, बस हमें समझना है कि ये चीज़ पब्लिशर के लिए हमें यूज़ करना है, दैट्स it. तो मतलब पब्लिशर जो है, पब्लिशर के पास जो किताब है उसके पास जो मार्क्ड प्राइस है या फिर प्रिंटेड प्राइस है वो है टू हंड्रेड सेवेंटी फाइव रुपीज़, और 32% का डिस्काउंट दे करके वो बेच देता है एक बुक सेलर को। तो बुक सेलर कितना पे करेगा ये पूछा हुआ है, मतलब कि यही एसपी पूछ रहा है कि एसपी क्या होगा।
तो बस घुमाया हुआ है और कुछ नहीं है। solution करना आसान है। हमें क्या करना है कि एम पी, एस पी और डिस्काउंट परसेंट में जो रिलेशन होता है उसी का यूज करना है और सॉल्व कर लेना है। तो हमें एस पी बराबर क्या होता है, फॉर्मूला क्या जानते हैं हम लोग, तो we know that we know that we know that S P equal to क्या होता है, ये होता है M P multiplied by hundred minus discount percent upon hundred, ये फॉर्मूला होता है। यहाँ पर एम पी दिया हुआ है टू हंड्रेड सेवेंटी फाइव, मतलब प्रिंटेड प्राइस, यहाँ पर यूज कर लेंगे तो ये मिलेगा आपको हंड्रेड माइनस डिस्काउंट परसेंट कितना है thirty two percent, thirty two upon hundred. तो यहाँ पे हो जाएगा two hundred seventy five multiplied by यहाँ पे हंड्रेड माइनस थर्टी टू कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा seventy sixty eight, sixty eight upon hundred. अब यहाँ मल्टीप्लाई करना है तो हम मल्टीप्लाई करते हैं टू सेवेंटी फाइव में हम करेंगे सिक्सटी एट से, तो एट फाइव जा फोर्टी का zero, four carry over and eight seven जा fifty six, fifty six and four seven sixty, sixty का zero, six carry over, eight to जा sixteen, sixteen and six twenty two, six five जा थर्टी का zero, three carry over, six seven जा forty two, forty two and three forty five, forty five का फाइव, फोर कैरी ओवर, सिक्स टू जा ट्वेल्व, ट्वेल्व एंड फोर सिक्सटीन। तो ये हो जाएगा जीरो, ये हो जाएगा जीरो ऐड करने पे five two seven and six two eight and one, तो ये मिल जाएगा आपको one eight seven double zero upon one hundred. तो जीरो जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा और मिल जाएगा वन एट्टी सेवन रुपीज़। बहुत सिंपल था ये क्वेश्चन और ये आपका आंसर है। यही आपका सेलिंग प्राइस है जिसपे मतलब वो खरीदेगा। तो यहाँ पर लिख सकते हैं आप hence the price which a book seller has to pay is equal to 187 rupees. This is your final answer. तो यदि आपको ये solution समझ में आया तो प्लीज़ लाइक करिए और दोस्तों को शेयर करिए, और यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे वीडियोज़ आप आपको तभी तभी मिल पाएगा जब सब्सक्राइब किए रहेंगे, क्योंकि आपको नोटिफिकेशन तभी जाएगा आपके पास। ओके, यदि सब्सक्राइब कर चुके हैं पहले से ऑलरेडी तो thank you for watching, bye.